हलो गाईज आज का मैज जो है कलकत्ता और राजस्थान के बीच में है कलकत्ता ने एक बिगट खोके असी रन बनाए है आठ पॉइंट थ्री ओवर में अब अभी देखते हैं कि जो है यह दोसों का आखड़ा बार कर पाते ही नहीं कलकत्ता अच्छी साथ और यह निकल गई ह है एक रन के लिए बाउंडी पर बचा लिया है फोर रन के लिए अब जो है गेंट थ्रो सीधे विकेट के उपर एक रन से संतुष्टी करना पड़ेगा आज का स्कोर हो गया एक्क्यासी रन आट पॉइंट फोर ओवर में रगवंसी खेलने हैं 28 रन पर पंद्रा गेंट प कि कल्कत्ता के लिए आई है कलकत्ता जो है मार दिया एक रन के लिए बाउंडी पर थी वह याप बचा लिया दो रन तो रहा है और यह हो गया आपका हमारे ख्याद से जो है दो रन मिल गए अब इसको रोगिया तिरासी रन एक विकेट खोकर और प्वाइट फाइप ओवर में अभी जो है अभी मैं जो है बड़ा रोमांचिक हो गया है अभी इसमें देखना है कि कलकत्ता जो है अच्छा इसकोर खड़ी कर पाती है कि नहीं रगवंसी खेल ला है अब धाइसो की ऊपर चले जाएंगी यह अब यह है अब देखते हैं कि यह धाइसो रण बना पाते एक नहीं धाइसो कि फिर अब मैं जो है एक टी नाइन एक टी नाइन हो गया है और नो नाइन पॉइंट वन ओबर में अब जो है रगवंसी खेल ला है 29 रन पर और जो है य पुराना दिखा रहे है रिपले और भी भी शिक्स का इन्होंने 78 लेंधिन की शिक्स में गई थी रगवंसी का जो है अच्छा शिक्स था तेर जो है बाउंडी पर आप जो है 9.1 29 रन 26 गेंट खोकर जो है 29 रन बनाया है और नारायन खेल ले हैं 48 रन 26 गेंट खोकर जो है 43 रन नारायन का और 16 गेंट खोकर 29 रन बनाया है रगवंसी अब जो है इनका स्कोर है भी एक बिकेट खोकर 90 रन और 9.2 ओवर में अब ये आगले गेंट कलकत्ता कोन सी टीम है राजस्थान के लिए राजस्तान ने जो है मारा वह एक रन पर संतुष्ट करना प अब जो है अभी जो है जो आउट हुए है अभी जो है सबसे ज्यादा रन जो है सुनील नारायन का है 211 रन बनाया अच्छे है अब जो इन्होंने फिर जो है एक रन के लिए बार दिया है और बहुत असानी से एक रन बन जाएंगे 92 रन पर होगे इसकोर 9.4 ओबर में अब है फिर जो है मैजूदा रन रेट इनका है मैजूदा रन रेट है 9.52 आर आर अस्विन आर्ट पर यह तेरा है अभी भी जो है स्कोर तो हमें लग रहा है काफी कम है इनको कम स्कम धाई और 300 के बीच में करना होगा तब तो जीतने के लिए अच्छा इनका सुनहरा आउसर हो है कि यह जीतने के लिए अच्छा कितना अच्छा स्कोर खड़ी कर पाती है यह हमें पता करना होगा अभी दस ओबर नहीं हुए दस ओबर में दो गेंद अभी कम है इनका स्कोर जो है 93 रन है और एक विकेट खो चुके हैं अभी इनके पास पूरे जो है 9 विकेट है अभी कमाल कर सकते हैं अच्छे वेटिंग करके जो है 200-300 वागी इनको तेज खेलना होगा तभी जो है रन के स्कोर को हो काफी बढ़ा पाएंगे नहीं तो फिर कम रन पे जो है काफी वह हो जाएगा काफी लूजिंग हो जाएगी बैटिंग अगला मैस जो है हाथ से निकल जाए है अभी चल ला है और देखते हैं कि रन आउट हुए कि नहीं हुए है अब यह मैच जो है ड्राव हो गया अब रन आउट नहीं हुए अब बच गये है और 93 रन का स्कोर है अब अच्छा रिवीव मांग लिया था बचे हुए है कोई विकेट ने गया यह मारा इन्होंने हो गया एक विकेट खोकर है नाइन पॉइंट फाइक ओवर में नारायन का 50 फिप्टी हो गया 29 फिप्टी रन मार दिया है नारायन ने अब जो है अगली जो है फिर फिल्डर में अब जो है फिर यह की रन पर संतूश करना पड़ेगा दस ओबर पर हंडेट रन पूरे हो गए एक विकेट खोके अब जो है एड आए रहा है इसको जो है यह प्रोग दीजिए कलकत्ता के फिर अब यह बैटिंग कलकत्ता ने मारा है बच गए अच्छी खास अच्छी बालिंग हुई है और इन्होंने जो है नो बाल का इसारा दिया है और स्वायडवायड जो है वाइड उसारा है यह रगवंसी ख्यलने तीस रन पर यह ग्रिंग स्ट्वर 27 और 10,000 पर शाय और जिसमें अब है कि यह किस इसा की और मैंच जाना है अभी इंको जो है 10S why? में 101 बनाए है अभी दस ओबर और रहा है जिसमें देखते हैं कि यह आगे कितना स्कूर अच्छा खोड़े कर सकते हैं बहुत अच्छी बाउंस और विकेट के उपर गई कोई रन नहीं अभी इंपायर का कोई सारा नहीं बाउंस का कोई है इन्होंने जो है अपील तो की है द अब यह रगवंसी तीस तीस रन पर खेल लें और नरायन खेलने हैं क्या उनन पर और एक बिकेट खोकर अभी देखते हैं कलकत्ता का स्कूर जो है कहां तक पहुंचाते हैं अभी इनको जो है तै करना होगा अगर यह 200-300 रन के स्कूर खड़ा कर लेते तो बड़ी आसा है तब इनको जीतने में आसानी मिलेगी हैं और दुसी तरफ दुसी तरफ कुंसी की में राजस्थान अभी राजस्थान जो है अभी क्या है कोई कोई बात बिगड़ गई यह उसमें जो है लगे हुए है इस अभी जो है अच्छा चलन्च वेटी हो गया दो इसको बंद करो होगी है ना आज का मैच जो है आई पियाज 16 अप्रेल का मैच है 101 रण पे खिल एक सो एक रण स्कोर है दस ओबर एक गेंद पर अब यह मार दिया है बाउस बाउंडी पर फोर फोर रण 105 रण दस प्वैंट दो वर में 105 रण का स्कोर खड़ा कर दिया है अब लग रहा यह उन्होंने साथ मारा और फोर रण के लिए सीधे बाउंडी पर जाके जो है टकराई है अब यह देखते हैं कि अब तो तेज होगे हैं अब इनके पास तो आठ नो विकेट है तो एक विकेट गिरा है अभी पुरे हाथ इनमें हाथ नो विकेट पाकी है चोगे इन्होंन अब दुसरी गेंद ओवर की दस इन्होंने मार दिये बहुत तेज और यह एक रण ही मिलेंगे जहां तक है दो रण तो मिलें कोई सवाली ने एक ही रण से संतोज करना पड़ेगा अब दस पॉइंट थ्री ओवर में इन्होंने एक सो छे रण बना लिए अब यह जो है इन तीन सो लंग्वण पहुंचाएंगे डाई सो तीन सो की बीच में ही आकड़ा रहेगा के के आर अभी एक सो छे रण पर डटी हुई है अभी इनके पास नो विकेट है नो विकेट में अभी बाद तू अच्छा खासा रण बना सकते हैं धाई-330 के रेज करीब ला सकते हैं तबी इनको जीतने में बड़ी आसानी होगी यह फिर गेंद अगली गेंद जो है बहुत अच्छी है वाँ से अरे शिक्स मानिक कोशिज के वहां पर हो गया कैच और जो है दूसरे विकेट गिर गिया एक सो छे रन पर फोर दस प्वाइंट फोर ओबर में अब जो है यहां अर्गवंसी जो है आउट होके जो है पर विडियन जा रहे है इनों इस्ट मानिक कोशिज की वहां बाउंडी पर कैच हो गये बाउत थो एक दम सीदे बाउंडी पर भीकेट खड़ा हुआ तो उस पर आउट होगे बहुत अच्छा बहुत अच्छा क्रेश ऑथ अगत आसा अब जो है अगला ब्लॉग जो है इसके बाद बनाते हैं